अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
नमस्कार, Prabhasakshi के jago nagrik jago कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मैं आपके साथ अर्चना द्विवेदी।
माँ एक ऐसा शब्द है जो हर एक विवाहित महिला सुनने की लालसा मन में रखती है, लेकिन कई बार शादीशुदा जोड़ों में शारीरिक अक्षमता के कारण या अन्य कुछ कारणों से उन्हें ये सुख प्राप्त नहीं हो पाता, जिसके कारण मानसिक तनाव के साथ साथ सामाजिक दबाव में भी कोई भी औरत अक्षमता को भावनात्मक और सामाजिक कलंक के रूप में भी देखना शुरू कर देती है। सरोगेसी एक ऐसा जरिया है जो किसी को भी संतान की खुशी हासिल करने में मदद करता है। इस लेटेस्ट टेक्निक को अपनाकर किसी भी निसंतान दंपत्ति को माता-पिता होने का सुख मिल सकता है। जी हाँ, सरोगेसी एक महिला और एक दंपति के बीच एक एग्रीमेंट होता है जो अपना खुद का बच्चा चाहता है। सामान्य शब्दों में अगर कहें तो सरोगेसी का मतलब है बच्चे के जन्म तक एक महिला की किराए की कोख। इस सुविधा का सदुपयोग कर निसंतान दंपति आज सुखी जीवन व्यतीत कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ इसका दुरुपयोग भी भारत में बढ़ गया है। विदेशी दंपतियों व अत्याधुनिक दंपतियों के लिए सरोगेसी एक ऐसा माध्यम बन गया है जिससे वे बिना किसी कष्ट के मातृत्व सुख प्राप्त करने लगे हैं। surrogate mother के नाम पर महिलाओं के शोषण ने सरोगेसी पर कानून बनाने की मांग उठाने को मजबूर कर दिया। केंद्र सरकार ने भी माना है कि पिछले कुछ वर्षों में भारत विभिन्न देशों के दंपतियों के लिए सरोगेसी के केंद्र के रूप में उभरा है। इसके चलते विशेषकर पिछड़े क्षेत्रों से आने वाली वंचित महिलाओं की दशा अत्यंत दयनीय हो गई है। ऐसी चिंताओं ने भारत सरकार को सरोगेसी पर अब कानून बनाने को मजबूर किया है। कानून बन जाने से सरोगेसी में अनैतिक गतिविधियों को नियंत्रित करने में तो मदद मिलेगी ही, साथ ही सरोगेसी के कमर्शियल होने पर रोक लगेगी। इसके अलावा सरोगेट मदर्स और सरोगेसी के जन्मी संतान के संभावित शोषण पर भी रोक लगेगी। भारत में सरोगेसी के तेजी से बढ़ने का मुख्य कारण इसका सस्ता और सामाजिक रूप से मान्य होना है। इसके अलावा गोद लेने की जटिल प्रक्रिया के चलते भी सरोगेसी एक पसंदीदा विकल्प के रूप में उभरी है। इसलिए सरोगेट माताओं के शोषण को रोकने के लिए और सरोगेसी के जरिए पैदा हुए बच्चों के अधिकारों के संरक्षण के लिए विधान लाना अनिवार्य हो गया था। आइए जानते हैं इस विधेयक के पास होने के बाद अब क्या होंगी सरोगेसी की शर्तें। शादीशुदा जोड़े ही surrogate mother से बच्चा करवा सकते हैं, सिंगल नहीं। दोनों की शादी को कम से कम पाँच साल हो चुके होने चाहिए, जिनमें से कम से कम कोई एक इनफर्टाइल यानी बच्चा पैदा करने में सक्षम नहीं है होना चाहिए। उन्हें यह बात साबित करनी होगी कि वे मेडिकली बच्चा पैदा करने में सक्षम नहीं है। सरोगेसी से बच्चा पैदा करने की कोशिश कर रहे जोड़ों की उम्र महिलाओं के लिए 23 से 50 साल तक है और पुरुषों के लिए 26 से 55 साल तक है। जोड़े का भारतीय नागरिक होना जरूरी है।
सरोगेट माँ जोड़े की नजदीकी रिश्तेदार ही होनी चाहिए। इसे कानून में यह परिभाषित नहीं किया गया है कि नजदीकी रिश्तेदार में कौन-कौन आएंगे। सरोगेट माँ का भी विवाहित होना जरूरी है। उसका कम से कम अपना एक बच्चा पहले से होना चाहिए। सरोगेसी से पैदा हुए बच्चे का किसी भी स्थिति में परित्याग नहीं किया जाएगा और उसे जैविक रूप से पैदा हुए बच्चे के जैसे ही समान अधिकार मिलेंगे। सरोगेट माता को केवल एक बार सरोगेट मां बनने के लिए अनुमति दी जाएगी। सरोगेट मां को प्रेगनेंसी के दौरान अपना ध्यान रखने और मेडिकल जरूरतों के लायक पैसे ही दिए जा सकते हैं ताकि वे अपनी प्रेगनेंसी का ख्याल रख सकें। इससे ज्यादा पैसे देना कमर्शियल सरोगेसी के अपराध में आ सकता है। कोई व्यक्ति, संगठन, सरोगेसी क्लिनिक, प्रयोगशाला सरोगेसी के संबंध में विज्ञापन, सरोगेसी के माध्यम से उत्पन्न बालक का परित्याग, सरोगेट माता का शोषण, मानव भ्रूण का विक्रय या सरोगेसी के प्रयोजन के लिए मानव भ्रूण का निर्यात नहीं करेगा। कानून का उल्लंघन करने पर कारावास और जुर्माने का प्रावधान किया गया है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगले सप्ताह फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।